हेलो दोस्तों, tarak mehta ka ulta chashma शो के जरिए अपनी एक्टिंग से लोगों के चेहरे पर मुस्कान लाने वाले एक्टर Dilip Joshi का आज जन्मदिन है। एक्टर Dilip Joshi का जन्म छब्बीस मई उन्नीस सौ अड़सठ को गुजरात के पोरबंदर में हुआ था। tarak mehta ka ulta chashma शो में एक्टर Dilip Joshi जेठालाल का किरदार निभाते हुए नजर आते हैं, जो कि उनके सबसे बेहतरीन किरदारों में से एक है। उन्नीस सौ सत्तानवे में एक्टर Dilip Joshi ने अपने करियर की शुरुआत क्या बात है सीरियल से की थी। इतना ही नहीं, एक्टर Dilip Joshi सीरियल और शो के अलावा कई फिल्मों में भी काम कर चुके हैं। एक्टर Dilip Joshi के फिल्मी करियर की बात करें तो उन्होंने हम आपके हैं कौन, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, हमराज, दिल है तुम्हारा जैसी पंद्रह फिल्मों में काम किया है। एक्टर Dilip Joshi को इस शो के जरिए अब तक करीब सोलह अवार्ड मिल चुके हैं। इतना ही नहीं, एक रिपोर्ट के मुताबिक Dilip Joshi को अपने रोल के लिए एक एपिसोड के लगभग डेढ़ लाख रुपए मिलते हैं, यानी एक्टर Dilip Joshi एक महीने में छत्तीस लाख रुपए से ज़्यादा कमा लेते हैं। एक्टर Dilip Joshi के पर्सनल लाइफ के बारे में बात करें तो एक्टर Dilip Joshi की पत्नी का नाम जयमाला है। वहीं एक्टर के दो बच्चे भी हैं, बेटे का नाम ऋतिक और बेटी का नाम नियति है। एक्टर Dilip Joshi ने एक इंटरव्यू के दौरान बताया कि वह जब थिएटर करते थे तो उस वक्त उनकी दिलचस्पी एक्टिंग की तरफ ज़्यादा होने लगी और उन्होंने इसकी वजह से अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी। इस पर उन्होंने मलाल जताते हुए कहा कि काश मैं पढ़ाई पूरी कर पाता। वैसे ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि tarak mehta ka ulta chashma के हिट होने के पीछे की वजह कहीं ना कहीं एक्टर Dilip Joshi की शानदार एक्टिंग है।